आज हम यह जीरो नंबर के गुपाल जी की ड्रेस बनाएंगे, यह बहुत ही एजी है, और मैंने इसे स्टेप बे स्टेप बताया है, सबसे पहले एक स्लिप नॉट बनाएंगे, और चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आट, नो, दस, घारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, टोटल 15 चेन बनाएं, अब देखी, एक, दो, एक, दो, तीन चैने स्किप करेंगे, अब झा तीन चैने स्किप करने के बादे, जाना में बदा स्टेफे कडाईंगे और यह डबल उउट क्रॉशे करेंगे, एक्स्ट्रोली चैन में भी डबल क्रॉशे करेंगे इस राउंड में हम सभी चैन में एक डबल क्रॉशे करेंगे जो यह तीन चैन हमने स्किप करें थी यह डबल क्रॉशे काउंट होगा तो इस तरह से हमने सब ही चैनल में एक डबल कॉशे बनाए तो जो स्टार्टिंग में हमने तीन चैनल स्किप्ट करी थी वह दो पीडबल कॉशे कांट होगा तो इस तरह से मारे पास 13 डबल कॉशे हो गए अब नेक्स रांड के लिए देखिए एक और दो चैन बनाएंगे औ तो यसाँ में संभगास खती द्वल है, यसाँ में हम सब्सक्राइब करें पार देखने में अगल ethics नेक्स्ट वाली में तीन लूपो को एक साथ निकाल देना ही क्वाम हमाइए 200 जोर्ण कर रहे हैं तो इस राएंद में सभीछेनि में हम i-s जोर्ण में हम 2-1 . आप डबल कॉश्छे करने तो आप सभीसें में 2-2 जोर्ण भीछें कर सकते हैं में बस स्बीस के लिएक हो और ये दो इस तरह से सभी ममैं है कि अधे कर चैन में प्रस्ट में चेरो को डालेंगे और एक अध्साय र क्राशे में थी या सभी हाख कृख्यों साबग llev गनार mails प्रस्ट में मिलेके हैं प्रस्टमें एक शाद केहने ङौर रचेयों कि i.e coffee yoga instructors बनासकते तो देखे हमारे पास 1st छूम 282 हमारे थे 20 थू क्रॉआशי कोर्ट दो डालेंangi और एक सम्राइवेधा बनाया निट दल दो बनासकते हैं टोटल हमारे पास हमें सब्सक्राइब 2,1 possibility, सब्सक्राइब 2 और वाला रांड में एक हाल डविल क्रॉशे बनाया तो तोटल 24 हाल डविल क्रॉशे हमारे पास इस रांड में हो गए अब देखें, नेक्स रांड के लिए हम अब यहां से बाजू निकालेंगे, एक दो और यह वाला रांड में तीन जैनरीं के दिर ** gleich होगी हें के द्रकुम हैं logic स्वाइब एक स्वाफ़ी होगी। निजिटेश्चे बिर्क्रोषे काउंट होगी। क्या मेरा ही ना सिकाल से ना सिर्षय काउंट होगी। थीचाल सिर्ष्टी काउंट होगीी। якस दिर एक स्वाफ़ी कोश्य कुण्य। इस तरह तो यह देखिए फर्स्ट हमारा बाजुब का पार्ट निकल गया अब देखिए हम इसमें नेक्स्ट में दो आप दूसरा डबल क्रोशे यह बैक साइड डो डबल क्रोशे तीन चार पांच छे साथ और यह आठ डबल क्रोशे बनाएं बैक साइड के लिए देखिए अब नेक्स्ट वाजु के लिए देखिए हम एक दो टीन चार चैन स्किप करेंगे फिफ्ट वाली में क्रोशे यह को डालेंगे इस तरह से एक डबल क्रोशे एक डबल क्रोशे दो डबल क्रोशे देखिए तीन डबल क्रोशे अब यह देखिए जो दो चैने बनाएं इसमें फर्स सेकेंड जो उपर वाली चैने उसमें क्रोशे यह इस तरह से हमारे पास देखिए यह बाजू बन गया सेकिंड बाजू भी इस तरह से यह देखिए इस तरह हमारी चोली बन गई छोटी सी देखिए इस तरह से लास्ट में फिर थर्ड वाली चेन में क्रोश्यों को डाल के स्लिप्स डिस्टे से जोड लेंगे इस तरह से हमारी चोली की लेंद्ध बड़ी देखिए अब एक चेन बनाते हुए अपनी थ्रेड को कट कर लेंगे नहीं कलर की थ्रेड जोइन करने के लिए देखिए इस तरह से देखिए जो हमने थ्रेड कट की थी जो एक्स्ट्रा थ्रेड है उसको सुई या क्रोश योग के अलब से हाइड कर लेंगे अंदर लूपस में डालते हुए अंदर की तरफ रॉंग साइड में ताकि हमारी थ्रेड दिखाएना दे और निकले भी न इसे आप क्रोश योग के अलब से भी लूपस में डालके हाइड कर सकते हैं अंदर की तरफ से जो एक्स्ट्रा थ्रेड रहती है उसे कट कर लीजिए बचे हुए तो देखिए इस तरह से एक नई कलर की थ्रेड जॉइन करेंगे सबसे पहली उसके लिए एक स्लिपनr पनाइंगे और अपने पाटन को लेंगे किसी क्रॉश को डालेंगे इस तरह से देखिए ओर यजो स्लिपनॉट है इसको बी डालेंगे इस तरह और एक चेन बनाते हुए थ्रेड को अटैच करेंगे इस तरह से देखिए अटैच हो गया हमारा थ्रेड अब फिर दो और तीन चेन बनाई तीन चैन एक डबिल क्रॉश काउंट हो गया दागला पेटेंगे और इसी वाली चैन में इस तरह से निकालेंगे एक दो तीन और चार बार निकालेंगे इस तरह से यह जो अब यह सारे लूप है इनको एक साथ निकालेंगे देखिए इस तरह से पॉप कॉन स्टिच फिर एक चेन बनाई इस तरह उपर यह जो थ्रेड है इसको साथ साथ बून लेंगे ताकि यह हाइड हो जाए तिके ना निकल लिया, नेक्स चैन बे भी हम पॉप कॉन स्टिज बनाएंगी, एक, दो, तीन, चार, और ये एक बार पांच, क्योंकि हमने उसमें एक बार तीन चैन बनाई थी, तो हमें चार लिया थे, उसमें फाइव बार लेंगे, इस तरह से सबको एक साथ निकालेंगे, फिर एक चैन ब ये इस तरह से पॉप कॉन स्टिच सभी में बनाते जाएंगे, फिर नेक्स वाली चैन में डालेंगे, एक, दो, तीन, चार, और ये पांच, पांच बार अब इसको इस तरह से एक चैन बनाएंगे, इस तरह से ये पॉप कॉन स्टिच बनाएंगे, एक chain बनाई फिर next trolley chain में इधा भी साथ साथ इस तरह से रूनते जाएंगे hide हो जाएगा दिखेगा ने अब next trolley chain में एक दो तीन चार चार बार फन दे और एक पांच बार तो पॉप कॉं स्टुच पांच पास फंदों का इस तरह से लेंगे फिर एक चेन बनाएंगे सबी को एक साथ निकाला फिर नेक्स्ट में एक दूबरा देखे एक दो तीन चार और ये पांच पांच बार लिया फिर इन सभी को एक साथ निकालेंगे इस तरह चेन बनाया तो ये देखिए ये अपने सभी चैनों में बनाते जाएंगे हमारे पास टोटल 16 डबल क्रोश हैं तो उनके 16 चेन तो सभी में पॉपकों स्टीच इस तरह से बनाते जाएंगे इस तरह से ये बनेगा हमारा एक बार बता देखिए ये जुन चेन है इसमें क्रोश्यों को डालेंगे एक बार दो बार लूप लिया तीन बार फिर लूप लेंगे चार बार फिर से लूप लिया फाइल और इनको एक साथ निकालेंगे सभी को फिर एक Chain बनाएंगे इस तरह से बनाते जाएंगे तेख्या इस तरह से ये बना अब जो ये हमारे पास Popcorn Stitch ये बाइख्याव पर Chain है उसमें क्रॉशियोट को डालेंगे और Slip Stitch करेंगे फिर एक Chain बनाई इस तरह से और इसी जगा पे एक single crochet करेंगे इस तरह अब देखिसे जो दूप स्टिच या पॉपकॉण स्टिच के बीच में जगा है यह देखिसे Mm a एक सिंगल क्रॉश डूप अब और एक और दो सिंगल क्रॉश डूप मेरे इस तरह आपॉकॉण स्टिच के उपर एक सिंगल क्रॉशे अपि जो बीच में एक और ये दो इस तरह से देखिए फिर इसके उपर जो चेन है एक single crochet बीच में एक और यह 2 single crochet इस तरह से फिर जो उपर puff stitch के chain उसमें देखे एक single crochet तो इस तरह से एग़ा हैं repeat करते जाएंगे इस तरह से बनाया अब देखें last में जो chain है इसमें crochet को डालेगे slip stitch करेंगे फिर एक chain बना के अपनी थ्रेट को कट कर लेंगे इस तरह से देखिए पैटम बना इस एक स्लिपनोट बनाए रड़की स्लिपनोट स्लिपनोट बनांबाद को धि देखिए अपनी स्लिपनोट को से एके बनाएंगे इसे जुएद देखिए इस तरह से निकलतीन है फिर स्लिप noot बनाने से फिर दो और ये तीन chain बनाएंगे और धागला पीटा अब देख Game एसको इस तरह से करेंगे ये तीन लूपों को एक साथ किनालेंगे ये को नॉट बन गए यहीं से कॉपर नॉट बनाए फिर एक और ये दो से करेंगे यह इन सभी बढना हाँ एक साथ निकालेंगे फिर एक और ये दो चैन बनाएंगे इस तरह से फिर एक और ये दो चैन स्किप करें ठर्ड वाली में डबल क्रॉशे फिर इस तरह से ये जो डबल क्रॉशे इसको इस तरह से नॉट बनाएंगे फिर एक और ये दो चेन बनाएंगे फिर यहां से एक और दो चेन स्रिप्ट करें थर्ड वाली में डबल क्रॉशे बनाएंगे फिर इस तरह से लेंगे और फिर एक और ये दो चेन बनाएंगे तो इस तरह से राउंड रिपीट करते जाएंगे देखिए हमारा पैटन इस तरह से बना अब लास्ट में जो चेन है इसके उपपर देखिए वाली इसमें क्रोशिय को डालेंगे और स्लिप स्टिच से जोड लेंगे इस तरह और एक चेन बनाते वे अपनी त्रेड को कट कर लेंगे तो देखिए इस तरह से पैटन बना तो हमारा पैटन है यह जो यह काउंट करेंगे हम तो यह दो के मल्टिपल होने चाहिए मतलब जैसे आप महारे पास टोटल दो मतलब दो के मल्टिपल मतलब 16 18 20 इस तरह से होने चाहिए इस तरह से यह एक दो तीन चार पाँच जैसे काउंट करेंगे तो दो के मल्टिपल में होने चाहिए अब नए color की thread को join करेंगे, इसके लिए slip knot बनाएंगे, pattern को पकड़ेंगे, जो हमने यह बनाए है, यह देखिए, यह हमारे 2 का multiple होना चाहिए, जैसे 1, 2, 3, 4, count करेंगे तो हम 14, 16, 18, 20, 22 इस तरह से होने चाहिए, अब देखिए, इसमें से किसी में भी crochet को डालेंगे, अपनी slip knot को डालेंगे, और देखिए, एक chain बनाते हुए, attach करेंगे thread को, अब attach करने के बाद, इसी जगा पे, एक single, देखिए, attach हो गया हमारा thread, और इसी जगा पे, single, crochet बनाएंगे, इस तरह, single crochet बनाने के बाद, एक, दो, तीन, चार chain बनाएंगे, जो यह next वाला, next वाला है हमारा box, उसमें single crochet, चार chain बनाएंगे, फिर next बार, एक, दो chain बनाएंगे, next box में single crochet करेंगे, अब हमने दो बनाएंगे, तो next में 4 बनाएंगे, दो, तीन, चार chain बनाएंगे, next वाले box में single crochet बनाएंगे, फिर चार के बाद, दो chain बनाएंगे, next वाले में single crochet, फिर एक, दो, तीन, चार chain बनाएंगे, next में single crochet, तो देखिए, हम एक बार चार chain बनाएंगे, फिर एक बार तो फिर एक पड़ चार एक पड़ दो इस तरह से सिंगल क्रॉशे बनाते वे पूरे रांड में कड़ें अब देखिए चार चैन बनाई फिर उसके बाद एक और ये दो चैन बनाई अब हम इजो वाली चैन है इसमें जोड लेंगे क्रॉशियो को डालेंगे और स्लिप स्टिच करेंगे यहां पर इस तरह से तो देखिए हमारा इस तरह से रांड बना अब यह जो हमारी चार चैन वाली लूप है इसमें क्रॉशियो को डालेंगे स्लिप स्टिच कर लेंगे ताकि हमारा क्रॉशियो की यहां पर आ जाए अब फिर इसमें एक, दो, तीन चेन बनाएंगे, और तीन चेन एक double crochet कांट होगा, इसी में फिर एक double crochet, तो एक ये दो double crochet, तीन double crochet, 4 double crochet, 5, 6, 7, 8, 9, 10, और ये 11, हमें इसमें 11 double crochet करने हैं, चार चेन वाले लूप में, अब ये दो चेन वाले लूप आएगा, इसको स्किप्ट करेंगे, फिर से ही 4 चेन वाला लूप, इसमें 11 double crochet करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छेक, साथ, आठ, नो, दस, और ये 11, 11 डबल ग्रोशी करेंगे, इस तरह, फिर ये 2 चेन वाले लूप को स्किप्ट करेंगे, फिर next 4 चेन वाला जो लूप है, इसमें फिर से 11 double crochet करेंगे, तो इस तरह से round बनाते जाएंगे, दो चेन वाले स्किप्ट करेंगे, फोर में, फोर चेन वाले लूप में, 11 double crochet करेंगे, तो round के end तक बनाते जाएंगे, देखे, लास्ट में हम जो starting में थर्ड चेन, तीन चेन बनाएंगे, तो थर्ड वाली चेन जो सबसे उपर है, उसमें क्रोश्यों को डालेंगे, slip stitch करेंगे, और अपनी thread को, एक chain बनाते वे, cut करेंगे, देखे, इस तरह से, तो हमारे, हमारे जो pattern है, वह इस तरह से बनाए, देखे, छोटे से काना जी के लिए, जीरो या एक नंबर के काना जी के लिए, यहाँ पर मैंने half double crochet किया, एक double crochet कर सकते हैं, तो अब, अब, देखे, जो हमने यह pattern बनाए है, जो यह, तो इसमें देखे, फर्स chain को हम skip करेंगे, सिकिंड वाली chain में, देखे, हर chain के दो लूप होते हैं, एक front आगे का और back पीछे का, तो हम back loop में काम करेंगे, तो इसके लिए देखे, सबसे पहले एक slip knot बनाएंगे, तो इसी में एक single crochet बनाएंगे, इस तरह, अब, नेक्स वाली chain में भी single crochet बनाएंगे, दो single crochet, और यह thread भी सासद बुन लेंगे, ताकि हाइड हो जाए, तीन single crochet, चार single crochet, चार single crochet बनाने के बाद देखे, फिफ्ट वाली जो chain में, इसमें एक single crochet, दो, सेम चैन में, दो single crochet, तीन single crochet, और चार single crochet, फिफ्ट वाली chain में, चार single crochet बनाएंगे, बाके इस सिक्थ वाली chain में फिर, एक single crochet, उससे नेक्स वाली में भी सिंगलें के लाखो करें हैं वर सकतवना है कि रवback करेंगे को सकिप करेंगे अब देखें जो ये हमारा यह वाला जो pattern है, इसके उपर जो chain है, उसको इस तरह से डालेंगे, crochet को देखिए इस तरह, इसमें एक दुवारा देखिए, जो यह वाला pattern है, इसमें crochet को इस तरह से डालेंगे, और एक long stitch single crochet बनाएंगे इस तरह, अब next यह वाली chain को skip करें, next वाले back loop में, फिर एक single crochet, देखि यह next वाली में, back loop में, दो single crochet, तीसरी वाली back loop में, तीन single crochet, चौती वाली back loop में, 4 single crochet, फिफ्थ वाली में, फिर back loop में, एक, दो, तीन single crochet, और यह चार single crochet, इस तरह से बनाने, फिफ्थ वाली में, फिर, सभी में, फिर, एक, दो, सिंगल क्रोशे बनाएंगे सभी में, एक-एक सिंगल क्रोशे, और देखें, लास्ट वाली को स्किप करेंगे, जो हमारे ये वाला है, जो इस वाले राउंड का, इसके उपड़ चेन बनी हुई है, इसमें क्रोशे को डालेंगे, देखें इस तरह, और एक लॉंग स्टिच सि फिर ये इसको स्किप करेंगे, नेक्स्ट जो बैक लूप में, फिर से सिंगल क्रोशे, तो देखें, ये हमारे हम इस तरह से बनेगा, तो ये एंड तक बनाते जाएंगे, इस तरह से ये पैटन बनेगा, अब एक पार और देख लीज़े, जो हम इधर से उठाएंगे इस एक लॉंग स्टिच सिंगल क्रोशे, तो ऐसे ही अपना पैटन बनाते जाएंगे, अब देखें लास्ट में, यहां से स्टिच उटाएंगे इस तरह, और फिरी जो चेन है, फरस्ट वाली, इसमें क्रोशे को डालेंगे, और स्लिप स्टिच से जोड लेंगे, इस तरह, तो यह इस तरह से देखिए, बना, देखिए, यह बॉर्डर बनाएंगे, आउटलाइन करेंगे, तो आप चाहे तो स्लिप नॉट से भी जोइन कर सकते हैं, देखिए, मैंसे ही कर रही है, तो इस तरह से जोइन करेंगे त्रेड को, एक चेन बनाते हुए, अब देखिए, चाह निकाल देंगे इधागा सासा बूनते जाएंगे ताकि सिक्यार आजा निकलेना और हाइट भी हो जाए देखिए जो हमें लूप मिलता जाएगा हम उसमें क्रोश्यों को डालते हुए अपना बनाते जाएंगे पैटन इस तरह करा बनाते जाएंगे जाएंगे जालते हैं कमोसी कर glaubार्य में कदो ड़तो कपिए सिक्यार आएंगे दिरन आते हैं कि आता है आतな हैं रहा हिए खाटने जा-ठाजिस्ट तूम ऺैंगे विर बनां फिर तामें ग eman time प्रेखे जो नेकलाइन है उसमें अब रिंगल लैन हाली साइड में आग तो उसमें सिंगल क्रॉष ह्य बनाएंगे इस तरह जो हमेर चेन मिलती जाएगी नेकलाइन में इस तरह से हम žeफ सिंगल क्रॉष बनाते जाएंगे अब देखिए कि देखिए इस तरह से हमारी dress बन गई मैंने बाजयों भी border बना ली outline और देखिए ये chain की डोरी बना ली एक जो chain की डोरी हमने एक में उपर एक बार नीचे एक बार उपर एक बार नीचे इस तरह से निकाली है तो इस तरह से मारी dress बन ली zero number के copal zagak के दियए कि अजया जगा हुगा हुग झाल को साकते हैं